Hello students, welcome to study 24। तो आ गई हूँ मैं फिर से आपके सामने इंपॉर्टेंट लेटेस्ट डीवी अपडेट्स लेकर, ठीक है। इसमें काफ़ी सारे आपके डीवी के नोटिसेज हैं, मतलब एनआर के भी हैं, सीआर के भी हैं, ईआर के भी हैं। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा कि ये पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है, ताकि आपको ये पता लगेगा कि आपके रीजन में से कितने डिपार्टमेंट से डीवी नोटिस आ चुके हैं। तो पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक शेयर करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आपको पता है मैं एमटीएस के रिगार्डिंग आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेकर आती रहती हूँ, ठीक है। मतलब जो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है मैं तुरंत आपको शेयर कर देती हूँ वीडियो के थ्रू, या टेलीग्राम पर आपको शेयर कर देती हूँ। बाकी आप लोग कॉल्स और मैसेजेस करके भी मुझसे इन्फॉर्मेशन मैं आपसे लेती हूँ, आप लोग मुझसे लेते हैं। नंबर यहाँ पर है, कभी भी कॉल या मैसेज करके आप लोग पूछ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर मैं सारे पीडीएफ शेयर कर देती हूँ। तो सबसे पहले तो हम लोग अपने नोटिस की बात कर लेते हैं। काफ़ी सारे नोटिस हैं, तो आप लोग देखते रहिएगा पूरी वीडियो एंड तक, तो आपको पता लगेगा कहाँ कहाँ के नोटिस आ चुके हैं। तो ये वाला तो आपका वही है, देखिए ये वाला आपका कहाँ का आया है, बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया का आपका आया है, ER KOLKATA का। इसमें अभी हम लोगों ने, मैंने बनाई थी आपकी, अपलोड करी थी सेकंड लिस्ट वाली, अब ये थर्ड लिस्ट है जिसमें 211 से 243 तक आपके बच्चे हैं, ठीक है। 211 से 243, वहां पर 210 तक थे और एक और था आपका, ठीक है। तो ये कोलकाता में आपका डीवी है। इसको मैं अभी डिटेल में प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं, तो बस आपको ये बताना था कि ये थर्ड लिस्ट है आपकी, ठीक है। ये कहाँ पर है आपका, sector 1 Salt Lake City Kolkata, वही आपका botanical survey of India, office of the director. Main आपको ये बताना था कि 211 से 243, यानी कि टोटल अभी तक बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया में कितने कैंडिडेट्स जा चुके हैं, 243। तो ये थर्ड लिस्ट थी, इसको मैंने आपको बता दिया है। इंपॉर्टेंट आपका क्या है इसमें और देख लेते हैं। ये आपकी थर्ड लिस्ट थी, इसके बारे में हमने बात कर ली है। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं हमारा एमटीएस का जो डिपार्टमेंट आपका नॉमिनेशन वाला था, ठीक है, हाँ वो उसकी बात कर लेते हैं कि नॉमिनेशन की लिस्ट है कहाँ की, KKR REGION की, कहाँ की है, कर्नाटक केरला रीजन की है आपकी है। टोटल कितने कैंडिडेट्स इसमें आपके सेलेक्ट हुए हैं, देखिए पूरा अगर हम लोग इसमें देखें तो टोटल आपके कितने कैंडिडेट्स यहाँ पर सेलेक्ट किए गए हैं, सेवन, सेवन का लगभग कुछ हैं, 700 कुछ, कितने हैं आपके, 746 कैंडिडेट्स को सेलेक्ट किया गया है यहाँ पर। और ये जो आपने देख रखे हैं यहाँ पर, इनका क्या लिख रखा है, नेम लिख रखा है, डिपार्टमेंट लिख रखा है, कौन कौन से डिपार्टमेंट में है, ठीक है। सदर्न नेवल कमांड में है तो उनको कौन सा मतलब वो मिला है, ऑफिस मिला है। आगे आपकी नॉमिनेशन डेट दे रखी है, ठीक है, ये सब आपका पूरा दे रखा है। इसको हम लोग देख लेते हैं एक बार, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज थे मैम ये नॉमिनेशन डेट क्या होती है। तो सबसे पहले आपका क्या दे रखा है यहाँ पर, रोल नंबर दे रखा है, फिर आपका नाम दे रखा है, फिर कैटेगरी दे रखी है, कहाँ से आप कैटसेल कहाँ से सेलेक्ट हुए हैं, एलोकेटेड स्टेट आपका कौन सा है, फिर एज लिमिट है, फिर आपका कौन सा एलोकेशन है और डोसिया आपके कहाँ भेजे गए हैं, ठीक है। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में आपको जैसे कि मिला है, फर्स्ट वाले की मैं बात करती हूँ, और फिर भेजे कहाँ गए हैं, joint secretary department of atomic energy Mumbai में आपको मिला है ये, ठीक है।
और नॉमिनेशन डेट का मतलब ये होता है, जैसे 14 नवंबर पहला वाला लिखा है, यानी कि इसका मतलब हो गया कि इस दिन आपके जो डोसिए हैं वो इनको भेज दिए गए हैं, आपका जो भी फाइल है डोसिए हैं वो इनको भेज दिए गए हैं आपकी फाइल, ठीक है, मतलब इस डिपार्टमेंट में, तो वो नॉमिनेशन डेट है। इस दिन आपको समझिए ये डिपार्टमेंट अलॉट हो गया इस तरीके से कि भाई इन्हें भेज दिए यानी आपको डिपार्टमेंट मिल गया है, तो वो ये नॉमिनेशन आपकी डेट होती है। तो काफ़ी सारे बच्चे हैं, ये आपने देख लिया है, बाकी लिस्ट मैं प्रोवाइड करवा दूंगी टेलीग्राम चैनल पर। तो ये दो अपडेट हो गई, पहली तो थर्ड लिस्ट ईआर की, दूसरा आपका डिपार्टमेंट की नॉमिनेशन वाली, ठीक है। तीसरा हम लोगों के पास बहुत इंपॉर्टेंट आपकी एक न्यूज़ है, इसको भी देख लेते हैं। एक आपका BRAMAPUTRA बोर्ड वाला है, क्या है ये? भारत सरकार जल शक्ति मंत्रालय, ministry of Jal Shakti, Brahmaputra board, department of water resources RDNGR, Brahmaputra board का है, वशिष्ठ गुवाहाटी से आपका ये आया है, ठीक है। ये किसके लिए आया है? किसी मतलब वो मैंने सब हाइड कर दिया है किनका है ये, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मल्टीटास्किंग के लिए है, ठीक है। क्या कहा गया है? This is to inform you that you have been provisionally qualified for DV, ठीक है, as per select list of staff selection, ये आपका दे रखा है। You are therefore appear for document verification. Venue आपका BRAMAPUTRA बोर्ड, वही हेडक्वार्टर में गुवाहाटी में आपको बुलाया है। 22 तारीख को डीवी है और 11 बजे रिपोर्टिंग टाइम है, आधा पौन घंटा पहले ही पहुंचिए, 10 ही बजे तक पहुंच जाइएगा। और आपको कौन सी बातें याद रखनी है भाई? Candidate who do not appear present themself themself to DV in this office on the given date, वही आपको कैंसिल कर दिया जाएगा। हर नोटिस में आपने ये लाइन देखी होगी। तो आपको डीवी के लिए कोई भी कभी भी एक्सटेंशन नहीं मिलना है, आपको डीवी देने जाना ही है, ठीक है। क्या क्या आपको ले ले जाना है? दो passport size recent colour photographs, ये नहीं कि 2-3 साल पुरानी ले जा रहे हैं, रीसेंट कलर फोटोग्राफ्स आपको लेकर जानी है। One original photo ID proof लेकर जाना है, उसमें आधार कार्ड हो सकता है आपका, डीएल वगैरह कुछ भी हो सकता है, पैन कार्ड वगैरह, ठीक है, वो आपका हो, हो सकता है। Candidates copy of the admit card, call letter of the concerned online CB while appearing for the document verification. जब आपने ऑनलाइन एग्जामिनेशन दी थी, अब यहाँ पर आपका वो वाला कॉल लेटर मांगा जा रहा है। कौन सा मांगा जा रहा है? Copy of the admit card of the concerned online CBE while appearing for the document verification के टाइम पे आपको वो वाला अपना एडमिट कार्ड लेके जाना है। ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम जो आपका हुआ था वो वाला आपको लेकर जाना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या दे रखा है, कौन कौन सी चीजें लेके जानी है, वही मैट्रिकुलेशन लेकर जाना है, ठीक है, या इक्विवेलेंट है आपका कोई, तो कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। A candidate seeking appointment in the basis of OBC must ensure he she possesses, वही 17 फरवरी आपकी वही है क्रूशियल डेट है। एससी और एसटी की अगर मैं क्रूशियल डेट की बात कर लूँ तो यहाँ पर वही will be the closing date of receipt, आपको पता है वही आपका क्रूशियल डेट रहने वाली है। डिसेबिलिटी वाला आपको देना है, ईएसएम के लिए वही एक्स सर्विसमैन है, डिस्चार्ज बुक आपका लगेगा, ठीक है। Relevant certificate is seeking age relaxation, NOC लगना है, जो भी आपके सारे हैं बेसिक डॉक्यूमेंट्स जो आपके होते हैं। एक candidate who claims change in after name में अगर चेंजेस है तो वो एफिडेविट आपको लगाना है, ठीक है, वो सारा दे रखा है। मैरिज वाला वो एफिडेविट आपका यहाँ पर लगेगा, वो सब दे रखा है, डिवोर्स वुमेन या आपका, ठीक है। No T A D A will be paid Brahmaputra board for attending DV के लिए आपको कोई भी अलाउंस नहीं दिया जाएगा, ठीक है, ये लिखा है। Any other condition mentioned in the original notification as applicable candidate may be applied to, मतलब सब कुछ ओरिजिनल आपको लेकर जाना है और फोटोकॉपी भी करा लीजिएगा। A candidate who does not attend the document verification will not be considered for final selection. No further opportunities will be given for document verification. Being called for document verification does not confer कि भाई आपका सिलेक्शन हो चुका है। ये भी पूरा फाइनल स्टेज नहीं है, जब आपका अपॉइंटमेंट लेटर आएगा वो है आपका फाइनल स्टेज, ठीक है। और फिर से इन्होंने एक लाइन वही लिख दी कि डीवी में अगर आप नहीं आते हैं तो कैंसिल आप समझे जाएंगे, मतलब आप उसके लिए इंटरेस्टेड नहीं हैं, आपकी सीट खाली चली जाएगी, ठीक है। तो ये गुवाहाटी का आपका BRAMAPUTRA का भी हो चुका है, यानी कि हम लोगों ने तीन चीज़ें यहाँ पर डिस्कस कर ली हैं, ठीक है। और एक और इम्पॉर्टेंट आपका यहाँ पर नोटिस है, वो भी देख लेते हैं एक सेकंड। तो ये सीआर वाला आपका मैंने दिखा दे रही हूँ। यहाँ पर आपका क्या है, principal chief commissioner of income tax का आपका आ चुका है, ठीक है। यूपी वेस्ट उत्तराखंड रीजन का आपका आया है, जहाँ पर आपका सिविल लाइंस कानपुर, कानपुर आपका दे रखा है यहाँ पर। सत्रह तारीख को ये भी आपका कल आया था, ठीक है। हाँ, उत्तराखंड रीजन में ये आपका सिविल लाइंस कानपुर, ये पूरा एड्रेस आपका दे रखा है, ये आपको बताया गया है। इस संबंध में आपको यह अवगत कराना है कि आपकी अभ्यर्थिता इस विभाग में बहुकार्य कर्मचारी यानी कि ये मल्टीटास्किंग पर नियुक्ति की नियुक्ति हेतु विचाराधीन है। इस संबंध में आपको यह निर्देशित किया जाता है कि दस्तावेजों के सत्यापन हेतु इक्कीस और बाईस दोनों दिन को निम्नलिखित दस्तावेजों की मूल प्रतियों के साथ अधोहस्ताक्षरी के कार्यालय में उपस्थित हो, ठीक है, ताकि आपकी इस विभाग में नियुक्ति के संबंध में उचित कार्रवाई, मतलब आपको इक्कीस और बाईस किसी भी दिन आप जा सकते हैं। संलग्न अनुप्रमाणन फॉर्म भरकर तीन मूल प्रतियों में अटेस्टेशन फॉर्म आपका दिया गया है, तीन ओरिजिनल मतलब आपको भरने हैं, ये नहीं कि भरकर फोटोकॉपी करा दी, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो आपको लेके जाना है, जाति प्रमाण पत्र जो भी आप ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी हैं, आधार कार्ड, पैन कार्ड लेकर जाना है और सौ प्रमाणित तीन प्रति, मतलब तीन आपको सेट्स बनाने हैं, तीन अटेस्टेशन फॉर्म ओरिजिनल रहेंगे, बाकी ये फोटोकॉपी करा लीजिएगा और सौ प्रमाणित यानी कि आपको सेल्फ अटेस्ट करना है। तो ये कानपुर का भी आपका किसका आ गया, इनकम टैक्स का आ गया, UP west and Uttarakhand region का आया है, आयकर भवन, civil lines Kanpur, income tax, ठीक है। तो सत्रह तारीख को आया है, इक्कीस बाईस में आपको जाना है। तो ये आपके डीवी के नोटिस थे और नेक्स्ट वीडियो में बाकी और भी चीज़ें आपकी हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। इस वीडियो में इतना ही कि आपके ये ये नोटिस थे और आपके डिपार्टमेंट का एलो, जो आपका NOMINATION LIST थी वो था, और ई आर की थर्ड लिस्ट जिसकी मैं प्रीवियस वीडियो बना चुकी हूँ, इसमें मैंने थर्ड लिस्ट का भी आपको बता दिया है। पीडीएफ सारे आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएंगे।
कभी भी कोई भी डाउट हो आप नंबर पर कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो जाइएगा ताकि आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन वहां से मिल पाए। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको पता है मैं एमटीएस के रिगार्डिंग ही इस टाइम सारा वर्क कर रही हूँ, सारा फोकस एमटीएस पे है। सारे बच्चों से मैं बातचीत भी करती रहती हूँ कैसे क्या हो रहा है, और आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके आप लोगों को एकदम मतलब मैं इन्फॉर्म कर देती हूँ, अपडेट कर देती हूँ। तो वीडियो को लाइक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ऐसे ही अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी, नोटिस आपके पास आता रहेगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स के साथ। और जो भी आपकी क्वेरी हो आप कॉल या मैसेज करके बात कर सकते हैं, मेरे से ही आपकी बात होगी, ठीक है, कोई स्टाफ नहीं है, मैं खुद बात करती हूँ, ये मेरा ही पर्सनल नंबर है, मैं ही आपके व्हाट्सएप चैट्स का रिप्लाई भी करती हूँ। तो कोई भी क्वेरी हो आप लोग डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.